स्वीट खोपरे के लड़्डू बना रहे हैं हमारे तरीके से यह देखो इसमें से दो चमच दो चमच मतलब चाय की चमच भरके घीदा लेंगे एक प्याली एक खोपरा है यह देखो यह ऐसा बजार में मिलता है एकदम फर्स क्लास यह एक किलो ऐसा पाकिट रहता है खोपरा खिसा हुआ रहता है अशा आपकी एला यह खोपरा लाने का और बनाने का नारियल बहुत पहिंगे चालीज रुपए का एक इतना सा नारियल यह देखो यह एक चिम्टी भर थोरा सा कलर लिए औरेंज और यह एक टीस्पून ये लिए है इलाइची पाउडर शक्कर में दाल के पीसे हैं और ये एक कप भरके मिल्क मिट लिए हूँ में ने और ये थोरा सा मतलब तीन चम्मज भरके मावा लिए हूँ ये देखो ये थोरा सा गी जादा गी नहीं लगता इसको ये गी दाले अभी इसके अंदर एकदम इजी एस रेसी दिये फटा फट बनती जल्दी से बनती जो मीठा खाता न उसने फटा फट बनाने की टेश्टी टेश्टी चाई के साथ कभी भी याद आया खाने को मन करा तो बनाने की एकदम टेश्टी टेश्टी पस किलास दीमी आच में बनाने का कलर डाले, आपको कलर जाहिए दालो, मद डालो, हाँ कोई बात ने, अभी इसको खोपरे को डालेंगे अभी खोपरे को डालेंगे और थोरा खोपरा लेंगे, उत्में लड्डू को लपटेंगे आप गिल्ला भी ले सकते हमने सुक्का ली हैं सुक्य का बना के देखे और भी आपको बता रहे हैं एक दम फर्स व्रेश्टी चिश्टी ये देखो ूब इलाई छी 我टर शीय दालें । बूर दालें आपको बता देंगे और दीविया आज पर हम बनाए हैं आपको बताएंगे और देखो फर्स क्लास ऐसा गोल बनाने का थोरा ठंडा होने देने का ऐसा कुछ नहीं देखे ऐसा गोल बन गया आपको इसको एक खोपरे का पाउडर का घुर्दा क्या बते इसको इसमों लप्रेटने से बहुत खुश्चुरत दिता है और फिर बतन में लड्डू बन गया देखे कैसे फर्स क्लास एकदम कम खर्चा इसमें कुछ खर्चा भी नहीं हुआ इतना अच्छा बना ऐसा बनाओ मुझे फोटू बेजो कमेड़िवी दालने के लिए हां ऐसा बनाओ आगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी कोपरे के लड्डू झाते हैं